नारायण सेवा संस्थान द्वारा लियो का गुड़ा बड़ी स्थित सेवा महातीर्थ परिसर में 31 अगस्त व 1 सितंबर को होने वाले बयालीसवें विशाल निःशुल्क दिव्यांग तथा निर्धन सामूहिक विवाह आयोजित किया जा रहा है। देश भर से दिव्यांग और गरीब परिवारों के इक्यावन जोड़े विवाह सूत्र में बंद गृहस्थ जीवन में प्रवेश करेंगे। नारायण सेवा संस्थान के अध्यक्ष प्रशांत अग्रवाल ने बताया कि समारोह की भव्य और व्यापक तैयारियां पूरी कर ली गई है। विवाह स्थल पर विशाल एवं भव्य डोम बनाया गया है। जोड़ों व उनके परिजनों का संस्थान के वाहनों से यहां पहुंचने का सिलसिला शुरू हो चुका है। समारोह में राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा सहित देश के विभिन्न राज्यों के जोड़े एक दूसरे के जीवन साथी बनेंगे। इनमें कई दूल्हा दुल्हन जन्मजात या फिर किसी दुर्घटना की वजह से निःशक्तता का दंश झेल रहे हैं, तो कुछ भावी जोड़े ऐसे भी हैं जिनमें एक दिव्यांग है तो साथ ही सकलांग है। शहनाई के स्वर और मेहंदी की लालिमा उनके जीवन के सूनेपन को सदा के लिए दूर कर नए रंगों से सराबोर कर देगी। यह सभी मन में उमंग लेकर बीते कल की कड़वी यादों को भूलकर नए स्वर्णिम जीवन की शुरुआत करेंगे। इन जोड़ों में 26 दिव्यांग और 25 गरीब परिवारों के जोड़े हैं। उन्होंने बताया कि विवाह की वेदी पर अग्नि के साथ फेरे लेने की रस्म से पूर्व दूल्हे परंपरागत तोरण रस्म का निर्वहन करेंगे। इसके पश्चात सजे धजे मंच पर गुलाब की पुष्प वर्षा के बीच जोड़ों के वरमाल की रस्म अदायगी होगी। इस दौरान संस्थापक पद्मश्री कैलाश जी मानव, सह संस्थापिका कमला देवी जी व आमंत्रित अतिथि दीप प्रज्वलन के साथ नव दंपतियों को आशीर्वाद प्रदान करेंगे। प्रेस वार्ता के दौरान अध्यक्ष अग्रवाल, मीडिया प्रभारी विष्णु शर्मा हितेशी, जनसंपर्क प्रमुख भगवान प्रसाद गौड़ एवं सामूहिक विवाह संयोजक रोहित तिवारी द्वारा पोस्टर जारी किया गया।